जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Day today learning पर। साथियों आज हम लोग करेंगे जीके जीएस का टॉप 50 क्वेश्चन जो मात्र 10 मिनट में होगा। तो चलिए साथियों स्टार्ट करते हैं आज का सीरीज। पहला क्वेश्चन है, सबसे कठोर पदार्थ है। सबसे कठोर पदार्थ है, ऑप्शन है हीरा, ग्रेफाइट, कोयला, प्लेटिनम। तो साथियों सबसे कठोर पदार्थ होगा ऑप्शन नंबर ए यानी हीरा है। तो साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं, कट-, सबसे कठोर धातु कौन है? ऑप्शन है प्लेटिनम, हीरा, सोना या चांदी। तो साथियों सबसे कठोर धातु होगा ऑप्शन ए यानी प्लेटिनम। अगला क्वेश्चन है, नाभिकीय संलयन में प्रयुक्त होता है। ऑप्शन है यूरेनियम, कोबाल्ट, पोटेशियम या सोडियम। तो साथियों नाभिकीय संलयन में यूरेनियम प्रयुक्त होता है यानी ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, सोल्डर मिश्रण होता है। ऑप्शन है सीसा एवं टीन का, सीसा एवं पीतल का, टीन और पीतल का या नॉन। तो साथियों सोल्डर जो मिश्रण होता है सीसा और टीन का, यानी ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मौलिक कर्तव्य को किस संविधान संशोधन में जोड़ा गया है? ऑप्शन है बे-, बयालीसवां, तैंतालीसवां, इकहत्तरवां या इक्कीसवां। तो साथियों मौलिक कर्तव्य को बयालीसवां संविधान संशोधन में जोड़ा गया है और बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में हुआ था, 1976 में। अगला क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ है? ऑप्शन है स्विट्जरलैंड, हांगकांग, न्यूयॉर्क, जिनेवा। तो साथियों डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय है न्यूयॉर्क, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। आइए अगला क्वेश्चन है, पुष्प के किस भाग से केसर उत्पन्न होता है? तो साथियों इसमें राइट आंसर होगा पुंकेसर, यानी option number D right answer होगा। आइए साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं, सुप्रीम कोर्ट एक अभिलेख न्यायालय है किस आर्टिकल के अंतर्गत आता है? ऑप्शन है आर्टिकल 74, 124, 130, 129। तो साथियों इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन डी यानी 129 के अंतर्गत रखा जाता है, आता है। अगला क्वेश्चन है, पूना पैक्ट किसके किसके बीच हुआ था? ऑप्शन है अंबेडकर और महात्मा गांधी, अंबेडकर और नेहरू, अंबेडकर और सुभाष चंद्र बोस या नॉन। तो साथियों पूना पैक्ट अंबेडकर और महात्मा गांधी के बीच हुआ था, यानी ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। आइए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस में संवाद कौमुदी समाचार पत्र की स्थापना की थी? ऑप्शन है राजा रास बिहारी बोस, राजा राम मोहन राय, शिशिर कुमार घोष या ईश्वर चंद्र विद्यासागर। तो साथियों कौमुदी समाचार पत्र की स्थापना राजा राम मोहन राय के द्वारा किया गया था, यानी ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। आइए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन तीरंदाजी में भारत का प्रतिनिधित्व, प्रतिनिधित्व करता है? ऑप्शन है दीपिका कुमारी, सौम्यजीत घोष, नीरज चोपड़ा या मनिका बात्रा। तो साथियों इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी दीपिका कुमारी। आइए अगला क्वेश्चन है, स्वस्थ भारत मिशन के चरण 2 की शुरुआत किस वर्ष से होती है? ऑप्शन है दो हज़ार, दो हज़ार से दो हज़ार, दो हज़ार से दो हज़ार इक्कीस, उन्नीस, 2019 से उन्नीस, दो हज़ार बीस या 2018 से 2019 या 21 से 22। तो साथियों स्वास्थ्य मिशन का स्थापना चरण टू का स्थापना 21 से 20 से 21 हुआ था, यानी ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, अल्फा कण डैश के द्विआवेशित आयन होते हैं। ऑप्शन है लिथियम, बेरिलियम, हीलियम, हाइड्रोजन। तो साथ ही इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर हीलियम, यानी option number C right answer होगा। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान के निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद सहकारी समितियों के प्रचार से संबंधित है? ऑप्शन है तैंतालीस ए, तैंतालीस बी या इकतीस ए, इकतीस बी। तो साथियों इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन बी यानी तैंतालीस ए। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, मराठा और अफगानिस्तान के शासक अहमद शाह दुर्रानी के बीच पानीपत की तीसरी लड़ाई किस वर्ष किस वर्ष लड़ी गई थी? ऑप्शन है सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी, अठारह सौ इक्यावन ईस्वी, सत्रह सौ इकसठ ईस्वी या अठारह सौ इकतीस ईस्वी। तो साथ ही इसमें राइट आंसर होगा सत्रह सौ इकसठ ईस्वी, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। पंजाब से भा पंजाब से पांच नदियां मिथनकोट पाकिस्तान में डैश नदी में गिरती है। साथियों ऑप्शन है सिंधु, यमुना, गंगा, ब्रह्मपुत्र। साथियों इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी सिंधु नदी में जाकर गिरती है। पंजाब से जो पांच नदियां निकलती है पाकिस्तान की ओर, वो जाकर सिंधु नदी में गिरती है। अगला क्वेश्चन है, डैश एक साधारण उपकरण है जिसका उपयोग या तो विद्युत परिपथ को वियोजित करने या इसे पूर्ण करने के लिए किया जाता है। तो साथियों ऑप्शन है ट्रांजिस्टर, कुंजी या स्विच, संधारित्र और यह है प्रतिरोधक। तो साथियों इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन सी बी, यानी कुंजी या स्विच। अगला क्वेश्चन है, आप केरल ब्लास्टर टीम को निम्नलिखित में से किस खेल से जोड़ेंगे? ऑप्शन है फुटबॉल, बैडमिंटन, कबड्डी, क्रिकेट। तो साथियों इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन ए यानी फुटबॉल। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन मिजो का पारंपरिक बांस नृत्य है? साथियों इसमें राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी चेराब जो है मिजो का पारंपरिक बांस नृत्य है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस मुगल बादशाह ने के, के शासनकाल में राजा टोडरमल का राजस्व मंत्री थे? यानी किसके काल में राजा टोडरमल राजस्व मंत्री थे? ऑप्शन है हुमायूं, शाहजहां, जहांगीर, अकबर। तो साथ ही इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन डी यानी अकबर। आइए अगला क्वेश्चन है, सरयू नदी किस नदी की सहायक नदी है? ऑप्शन है पिंडर, भागीरथी, टोंस या शारदा। तो साथियों साथियों इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन डी यानी शारदा। निम्नलिखित में से कौन अपने नाटकों ययाति और तुगलक के लिए सबसे अधिक जाने जाते हैं? तो साथियों इसमें जो राइट आंसर होगा गिरीश कर्नाड, यानी option number C right answer होगा। अगला क्वेश्चन है, 1708 में गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु के बाद खालसा ने डैश के नेतृत्व में मुगल सत्ता के खिलाफ विद्रोह किया था। तो साथियों इसमें जो राइट आंसर होगा बंगा बहादुर के खिलाफ, यानी option number C right answer होगा। आइए अगला क्वेश्चन है, वित्तीय वर्ष 2019 से 2020 में निम्नलिखित में से कौन सा देश भारत का शीर्ष व्यापारिक भागीदार था? ऑप्शन है चीन, अमेरिका, मॉरिशस, जापान। तो साथियों इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी अमेरिका। 2011 से 2012 में की गई गणना के अनुसार ग्रामीण भारत के एक व्यक्ति के लिए गरीबी रेखा डैश प्रति माह तक की गई है। तो साथियों इसमें जो राइट आंसर होगा सात सौ आठ सौ सोलह, यानी option number A right answer हो जाएगा। आइए साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं, डैश को बीटी कल्चर के रूप में जाना जाता है। तो साथियों बीटी, बीटी कल्चर को हम लोग अंगूर की खेती के खेती जो होता है उसको हम लोग बीटी कल्चर के रूप में जानते हैं। आइए साथियों अगला क्वेश्चन है, पानी के लिए एक अणु में हाइड्रोजन और, और ऑक्सीजन के द्रव्यमान का अनुपात है। ऑप्शन है एक अनुपात आठ, एक अनुपात चार, एक अनुपात दो या एक अनुपात सोलह। तो साथियों हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के दरमियान का अनुपात होता है एक अनुपात आठ। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन है, डैश अठारह सौ सत्तावन तक लगभग दो सौ वर्षों तक भारत के मुगल सम्राटों का निवास स्थान था। ऑप्शन है जहांगीर महल, लाल किला, आगरा का किला या परी महल। तो साथियों इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन बी यानी लाल किला। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, Courts of India past to present पुस्तक के लेखक कौन है? साथियों इसमें ऑप्शन है शशि थरूर, सत्यार्थ सत्यार्थ नायक या जयंत कलिता या रंजन गोगोई। तो साथियों इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी रंजन गोगोई। आइए साथियों अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प मौर्य साम्राज्य के शासकों शासकों का सही अनुक्रमिक क्रम को दर्शाता है? तो साथियों इसमें जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी चंद्रगुप्त, बिंदुसार, अशोक और बृहद्रथ, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। त्वेसा मलिक एक भारतीय डैश खिलाड़ी है। तो साथियों त्वेसा मलिक कौन सी कौन सी खेल खेलती है यही आपको बताना है। तो साथियों इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी गोल्फ से संबंधित रखती है। ला लीगा शीर्षक डैश से जुड़ा है। ऑप्शन है टेनिस, फुटबॉल, क्रिकेट, स्प्रिंटिंग। तो साथियों इसमें जो राइट आंसर होगा ला लीगा फुटबॉल से संबंधित है, या, यानी option number B right answer होगा। चलिए साथियों अगला है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किसे अठारह सौ पैंसठ में बॉम्बे के पहले नगर आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया था? तो साथियों इसमें जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी ऑथर क्राफ्ट को नियुक्त किया गया था। आइए साथियों अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी भारत सरकार द्वारा शुरू की गई पेंशन भोगियों के लिए बायोमेट बायोमेट्रिक समक्ष डिजिटल सेवा है? तो साथी इसमें जो राइट आंसर होगा जीवन प्रमाण यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आइए साथियों अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जानवर अपनी त्वचा से सांस लेता है? ऑप्शन है मेढक, खरगोश, मोर या हिरन। तो साथियों मेढक जो से जे मेढक से जो सांस लेता है उसे हम लोग मतलब मेढक जो है अपने त्वचा से सांस लेता है। आइए साथियों अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अधातु बहुपरमाणु है? ऑप्शन है सल्फर, आर्गन, ऑक्सीजन, हीलियम। तो साथ ही इसमें जो बहुपरमाणु अधातु है सल्फर यानी ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। आइए साथियों अगला क्वेश्चन है, होगेन होगेनकल जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, केरल, महाराष्ट्र, तमिलनाडु। तो साथियों इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन डी यानी तमिलनाडु में स्थित है। निम्नलिखित में से कौन सबसे अधिक क्रियाशील धातु है? ऑप्शन है चांदी, एल्यूमिनियम, लोहा, पोटेशियम। तो सबसे अधिक क्रियाशील धातु है पोटेशियम यानी ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से किस राज्य में भोर भोरमदेव मंदिर स्थित है जहां प्रत्येक वर्ष मार्च के अंतिम सप्ताह में भोरमदेव महोत्सव मनाया जाता है? साथियों ऑप्शन है पश्चिम बंगाल, कर्नाटक, तमिलनाडु या छत्तीसगढ़। तो साथियों इसमें जो राइट आंसर होगा option number option number C यानी तमिलनाडु। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, डैश क्षत्रिय वंश के एक प्रमुख ज्ञानत्रिक के पुत्र थे। ऑप्शन है गौतम बुद्ध, ऋषभनाथ, वर्धमान महावीर या पार्श्वनाथ। तो साथ ही इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी वर्धमान महावीर। न महानदी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो साथियों यह छत्तीसगढ़ के ऊंचे इलाकों से निकलती है, यह सही है ऑप्शन। यह अरब सागर में गिरती है, साथियों यह जो गलती है यानी क्वेश्चन के अनुसार यह हम लोग का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। और साथियों इसके नदी बेसिन का एक हिस्सा महाराष्ट्र में स्थित है, यह सही बात है। यह लगभग 860 किलोमीटर लंबी है, यह भी सही बात है। यानी हम लोग का जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार ने आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना को वर्ष डैश में मंजूरी दी थी। ऑप्शन है 2018, 2014, 2019 और 2015। तो साथियों इसमें जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी 2018। ऐसा तो अगला क्वेश्चन है, किसी विशेष वर्ष के दौरान देश के भीतर उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के मुद्रा मूल्य को डैश कहा जाता है। ऑप्शन है प्रति व्यक्ति आय, शुद्ध शुद्ध घरेलू उत्पाद या राष्ट्रीय आय या सकल घरेलू सकल घरेलू उत्पाद। तो साथ ही इसमें राइट आंसर होगा option number B right answer होगा, यानी शुद्ध सकल शुद्ध घरेलू उत्पाद। साथियों अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के चौवालीसवें चौवालीसवें संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर के बाद निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? तो साथियों चौवालीसवें संविधान संशोधन के, के बाद संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकार नहीं होता है, यानी ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। आइए साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय जीवन बीमा निगम अधिनियम संसद द्वारा डैश वर्ष में पारित किया गया था। ऑप्शन है उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ इकहत्तर या उन्नीस सौ पैंसठ। तो साथियों इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में पारित किया गया किया गया था। तो साथियों यहीं पर हम लोग का 50 क्वेश्चन समाप्त होता है। तो साथियों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। तो चलिए साथियों फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।